नमस्कार दोस्तों, वेलकम, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। मैं हूं घनश्याम। 24 फरवरी 2021 के daily current affairs का अंक लेकर हाजिर हूं। तो दोस्तों बस लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि मिलते रहें आपको latest notification daily current affairs के। तो 5 से 10 मिनट अगली आपकी बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है, तो बने रहें। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। आज का जो पहला प्रश्न है, जैसा कि आप देख सकते हैं, देश की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सर्विस, अर्थात ऐसी बसें जिनमें हाइड्रोजन ईंधन का प्रयोग किया जाएगा, उन बसों का निम्नलिखित में से किन शहरों के बीच संचालन शुरू किया जाएगा पहली बार? उत्तर है दिल्ली और जयपुर के बीच। तो राजधानी दिल्ली को राजस्थान की राजधानी जयपुर से जोड़ने वाली यह बस सर्विसेज जल्दी ही शुरू की जाएगी, जिसकी घोषणा परिवहन मंत्री नितिन गडकरी द्वारा हाल ही में एक अभियान के दौरान की गई। जानते हैं वो कौन सा अभियान है? तो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और ई मोबिलिटी के साथ साथ भारत में इलेक्ट्रिक कुकिंग के फायदों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 19 फरवरी को गो इलेक्ट्रिक अभियान की शुरुआत की। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि देश भर में लगातार जीवाश्म ईंधन की जो कीमतें बढ़ती जा रही है, उसके विकल्प के रूप में इलेक्ट्रिक वाहनों को देखा जा रहा है, हाइड्रोजन फ्यूल सेल को देखा जा रहा है और इसी क्रम में केंद्र सरकार द्वारा 2015 से ही एक अभियान पर काम किया जा रहा है जिसका नाम है फेम योजना। तो faster adaptation and manufacturing of electric vehicles, इस योजना के तहत पहले भी जयपुर और दिल्ली के बीच में इलेक्ट्रिक वाहन चलाने के लिए जो है बसों की खरीद और बाकी कार्य किए जा रहे हैं। इसी क्रम में अब जो है इस रूट पर एक और वैकल्पिक ईंधन के रूप में हाइड्रोजन फ्यूल वाली बसों को चलाया जाएगा। ये जो गो इलेक्ट्रिक अभियान है ये एक महत्वपूर्ण पहल है जो आने वाले वर्षों में भारत के जीवाश्म ईंधन आयात निर्भरता को कम करेगा, क्योंकि वर्तमान में हम 88% से अधिक हमारी जो जीवाश्म ईंधन की ज़रूरतें हैं उनका आयात करते हैं। कितना दोस्तों? 88% के करीब, और केवल 12% ही हम घरेलू उत्पादन कर पाते हैं। इसी अभियान के तहत जो है प्रीमियम हाइड्रोजन फ्यूल की बसें चलेगी और इनका संचालन कौन करेगा? National thermal power corporation NTPC, अर्थात नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन द्वारा इसका संचालन भी किया जाएगा। अगला प्रश्न खेलों से जुड़ा है। कल मैंने आपको बताया था कि एड्रियाटिक पैरल बॉक्सिंग इंटरनेशनल प्रतियोगिता में भारत जो है वो स्वर्ण पदकों के साथ में पूरी पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा था, ठीक है। और इसी क्रम में एक पदक विजेता थी अरुंधति चौधरी, जो कि राजस्थान से जुड़ी हैं। तो ये अरुंधति चौधरी हैं कोटा की। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको पता होना चाहिए। 30वीं एड्रियाटिक पैरल बॉक्सिंग इंटरनेशनल प्रतियोगिता 18 से 22 फरवरी तक मोंटेनेग्रो बुडुआ अफ्रीका में आयोजित की गई और इसमें कोटा की मुक्केबाज अरुंधति चौधरी ने उनहत्तर किलो वर्ग में खेलते हुए स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। चौधरी ने पहली फाइट फिनलैंड से और दूसरी फाइट उज्बेकिस्तान से जो है खिलाड़ी से हुई और फाइनल में उन्होंने यूक्रेन को मात दी। अरुंधति ने हर एक मुकाबले में एक तरफा जीत दर्ज की। खेलो इंडिया स्पर्धा में वे अब तक तीन बार स्वर्ण पदक भी जीत चुकी है और आने वाले समय में उम्मीद है कि वे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और बेहतर प्रदर्शन करेंगी। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, RPSC के सब इंस्पेक्टर की तैयारी RAS junction प्लेटफॉर्म एप्लीकेशन पर हो रही है, तो आप भी चाहें तो बहुत ही क्वालिटी मटेरियल के साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो बिना सोचे आज ही जो है हमारे साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स। दोस्तों, लगातार देश भर में खेलों को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा खेलो इंडिया कैंपेन की शुरुआत की गई थी और अब तक खेलो इंडिया गेम्स के तीन संस्करण आयोजित किए जा सके। इसी क्रम में पिछले वर्ष जब तीसरा संस्करण खेलो इंडिया का आयोजित हुआ, उसी दौरान जो है उड़ीसा के भुवनेश्वर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का पहला संस्करण भी आयोजित किया गया था। और उसी के बाद अब दूसरा संस्करण जो यूनिवर्सिटी गेम्स का, जहां पर कॉलेजेस भाग लेते हैं, कॉलेजेस के खिलाड़ी भाग लेते हैं, वो आयोजित किया जाएगा बेंगलुरु में। तो कर्नाटक में के बेंगलुरु में जो है इसका आयोजन किया जाएगा और ये आयोजन एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के साथ में किया जाएगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की अगर मैं बात करूं तो ये भारत में आयोजित होने वाला राष्ट्रीय स्तर का बहु खेल कार्यक्रम है। बहुत से खेल इसमें होते हैं और इसमें देश भर के विश्वविद्यालय के एथलीट जो हैं खेल स्पर्धाओं में भागीदारी करते हैं। उड़ीसा में पिछली बार पहला संस्करण 22 फरवरी से हुआ था और 1 मार्च तक आयोजित हुआ था। पहले संस्करण में पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ पहले स्थान पर थी, सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी पुणे महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर थी, जबकि पंजाबी यूनिवर्सिटी जो चंडीगढ़ की ही है वो तीसरे स्थान पर रही थी। इन खेलों में एक सौ छिहत्तर विश्वविद्यालयों के 4000 से अधिक एथलीटों ने भाग लिया और इन्हीं स्पर्धाओं के दौरान कुछ ऐसे खिलाड़ी उभर कर सामने आते हैं जो पदक जीतने योग्य होते हैं, जिन पर सरकार अतिरिक्त मेहनत कर सकती है। नेक्स्ट प्रश्न जो हमारा है वो भी हमारी रक्षा क्षेत्र से है। तो भारतीय वायुसेना लगातार अपने बेड़े को अपग्रेड करने में है और इसी क्रम में जो नए तेजस विमानों की सप्लाई भारतीय वायुसेना को होगी, इनमें अब स्वदेशी रूप से निर्मित एक रडार का प्रयोग किया जाएगा जिसका नाम है उत्तम। तो अब इजराइल से जो है रडार खरीदने के बजाय स्वदेशी आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत उत्तम रडार का प्रयोग यहाँ पर होगा। तो भारतीय वायुसेना 123 तेजस फाइटर जेट खरीदेगी, जिसमें से इक्यावन फीसदी विमानों में उत्तम एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकल स्कैंड एरे नामक रडार, जिसको ऐसा भी हम कहते हैं, उसका प्रयोग किया जाएगा। रडार का रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की प्रयोगशाला इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रडार डेवलपमेंट प्रतिष्ठान, ठीक है, एल आर डी ई के द्वारा विकास किया गया है।
इंडियन एयरफोर्स को सबसे पहले 40 तेजस मिलेंगे जिसमें इजरायली रडार होंगे, लेकिन स्वदेशी रडार उत्तम के बाद इजरायली रडार का आयात हम बंद कर देंगे, तो जो अतिरिक्त कॉस्ट हमारी है वो डेवलपमेंट में खर्च हो पाएगी। Uttam state of the art एक ऐसा रडार है जो एक साथ 100 टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है और इसके साथ साथ निगरानी के समय अत्यधिक हाई रेजोल्यूशन की तस्वीरें लेने में भी ये सक्षम है। तो इसी खूबी के तहत जो है उत्तम रडार को प्रयोग किया जा रहा है, जो कि डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी रूप से निर्मित किया गया है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश की तर्ज पर मध्य प्रदेश सरकार ने भी अब जो जिले हैं उनका नाम बदलना शुरू कर दिया और इसी क्रम में एक जिले का नाम बदल करके नर्मदापुरम रखा गया है। और ये जिला कौन सा है? ये है होशंगाबाद। तो मांडू के सुल्तान होशंग शाह जो है उनके नाम पर जिसे जाना जाता था उसी का नाम बदलकर अब नर्मदापुरम रखा गया है। नर्मदा नदी यहाँ से बहती है और नर्मदा जयंती के अवसर पर यह नाम परिवर्तन किया गया। होशंग होशंगाबाद की स्थापना मालवा अर्थात मांडू के द्वितीय सुल्तान होशंग शाह गोरी ने पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ में की थी। उसी के नाम पर इस शहर का नाम होशंगाबाद पड़ा था। नर्मदा नदी के तट पर बसा होशंगाबाद सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में बसा मध्य प्रदेश का प्रमुख पर्यटन शहर है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो अक्टूबर 2018 में योगी सरकार ने संगम नगरी इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज किया था। इसके बाद में फैजाबाद जिला जो है उसको भी परिवर्तित करके उसका नाम अयोध्या रखा गया है। तो ये कुछ पौराणिक जो पुराने नाम हुआ करते थे उन्हीं नामों पर अब इन शहरों के नाम रखे जा रहे हैं। तो ये थे दोस्तों आज के करंट अफेयर्स जिनमें से प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं हैं। तो अपना योगदान दीजिए और इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।